हेलो एवरीवन, वेलकम टू इंजिनियर्स एजक्वेशन पॉइंट, इस वीडियो में इंडस्टियल आटोमेशन के कोशन पेपर को देखेंगे, यह एकजाम 12 फरवरी 2024 को कंड़क्ट करवाया गया है, बिहार के दारा, यह डिप्लोमा इन इलेक्ट्रोनिक्स इंगरिंग, इन्स्ट्रमिनटेशन एन कोशन पेपर है, जो एकजाम 12 फरवरी 2024 को कंड़क्ट करवाया गया है, कोश्चन की और चलते हैं पहला कोश्चन में पूछा गया है लेवेल टू लेयर आप आटोमेशन पिरामीडी लेवेल टू लेयर में क्या होता है तो टोटल जो है पांच लेयर होता है लेवेल जीरो में फिल्ड लेवल होता है लेवल वन में ऑपरेशन लेवल होता है लेवल लेवल देन आप्टर ओप्रेशन लेवल और लेवल वन में लेवल 2 में हो जाएगा सुपर विजरी लेवल फिर लेवल 3 में प्लांट लेवल और लेवल 4 में इंटरफ्राइज लेवल फ्लोटल 5 हो गया लेवल 0 से लेकर के लेवल 4 थक तो लेवल 2 में जो है सुपर विजरी क certification automation होता है programmable automation होता है और फ्रिक साप्पलो का प्रूडक्ट बनाएगा है स्पाल बंवाला कोई और मसीन हिए जब केवल के बनाएगा एक ही तरह का काम जो है वह करेगा तो उससे एक ही तरह का काम करने से क्या हो जाएगा जो production rate है वह increase कर जाएगा इस फ्लिक्जीबल टू डील विच चेंज इन प्रोड़क्ट कर जाएगा इस तरह का प्रोड़क्ट बनाते हैं कोई एक ही तरह का का काम जो है वह बार-बार करेगा बार-बार एक ही तरह का काम करेगा जिससे production rate तो बर जाएगा बट फ्लिक्जीबल नहीं होगा एक ही तरह का प्रोड़क्ट जो है बार-बार बनाता है तो option A हो जाएगा टू का कोश्चन नमर थ्री है विच आप दा फॉलाइंग यह एक्जांपल अप एक्चुएटर एक्चुएटर की बात कर लें जैसे sensor हो गया सूइच हो गया यह सब जो है इनपुट डिवाइस के तरह यूज किया था एक्चुएटर जो आउटपूट डिवाइस के तरह यूज किया जता है जिसे कि स्टीपर मोटर हो गया तो यह जो स्टीपर मोटर है यह एक्चुएटर का एक्जांपल हो गया थिरी का ए हो जाएगा एक्चुएटर का एक्ज question number 5 है which of the following is part of DC signal conditioning system DC signal conditioning system का कौन सा parts होता है तो DC signal conditioning का जब आप block diagram देखेंगे तो उसमें transducer भी होता है low pass filter भी होता है bridge भी होता है यह सभी का use क्या जाता है all of above हो जाएगा option D question number 6 है dash is used to transmit measured quantity to a remote location for processing and recording in data acquisition system करा किसका use क्या जाता है to transmit measured quantity to a remote location for processing and recording remote location के लिए processing recording के लिए किसका use क्या जाता है telemetry का use क्या जाता है remote location के लिए option B हो जाएगा question number 7 है 4 is to 1 multiplexer required dash select line 4 is to 1 multiplexer है 223 power M is equal to N होता है N यहाँ पर 4 input हो गया तो 2 पर power M is equal to 4 हो गया तो इसको क्या लिख सकते हैं 2 पर power M is equal to 4 को 2 पर 2 लिख सकते हैं तो M का value 2 हो गया 2 क्या हो गया select line हो गया option A हो जाएगा digital electronics का यह question है question number 8 है different signals are multiplex on a single channel sequentially one after another देखिए different सारा signals है उसको एक ही channel से जो है उसको multiplex किया जाए एक ही channel पर और एक के बाद दूसरे दूसरे बाद तिसरा sequentially उसको pass करवाए जाता है तो यहाँ पर क्या हो गया time जो है अलग-अलग time दिया जा रहा है मतलब time का division हो रहा है तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग time division multiplexing बोलते हैं तीक है ना जो channel एक ही single channel होगा लेकिन अलग-अलग time दिया जाएगा तो time division multiplexing अगर same time रहेगा सबके लिए time रहेगा बट channel अलग-अलग दिया जाएगा तो फ्रिक्वेंसी division multiplexing मतलब frequency को divide कर रहे है टाइम पूरा मिलेगा बट फ्रिक्वेंसी अलग-अलग कम-कम फ्रिक्वेंसी हो जाएगा डिवाइड करके तो फ्रिक्वेंसी डिविजन और फ्रिक्वेंसी एक ही channel रहेगा बट अलग-अलग time slot दिया जाएगा तो that is time division multiplexing तो option B हो जाएगा question number 9 है which of the following is part of programmable logic controller PLC का कौन सा parts है CPU तो होता ही है central processing unit input output module भी होता है option C हो जाएगा both A and B option C हो जाएगा 10 number question है HMI stands for HMI का full fun पूछा है human machine interface होता है human machine interface जो क्या करता है machine और human wing के बीच में connectivity प्रोवाइड करने का काम करता है HMI B हो जाएगा question number 11 है which of the following is primary goal of industrial automation जो industrial automation है उसका primary जो है goal क्या लक्ष होता है to increase efficiency को बरहाना improve safety को बरहाना to reduce cost यह सभी काम होता है efficiency को भी बरहाना safety को भी बरहाना और cost भी कम जे-कम करना तो all of above हो जाएगा option D हो जाएगा question number 12 है which of the following is main component of industrial automation system industrial automation system का main component क्या है तो PLC होता है जो main component होता है industrial automation का PLC होता है HMI होता है human machine interface होता है और control system होता है यह तीन जो है MOOC component होता है main component होता है industrial automation का PLC, HMI, control system according to option PLC हो जाएगा C question number 13 है PID controller is used to increase PID controller proportional integral derivative controller PID controller का use किया जाता है तो stability और accuracy दोनों को increase करने के लिए stability को भी बरहने के लिए और accuracy को भी increase करने के लिए option C हो जाएगा question number 14 है function of graphical user interface GUI graphical user interface का क्या function होता है to understand the position of the tool according to the input program input program के according जो है जो टूल का position होता है उसको समझना अनुकरन करना option C हो जाएगा question number 15 है speed and position in CNC machine can be controlled by using किसका use किया जाता है speed और position को control करने के लिए slide table and spindle का use किया जाता है option A हो जाएगा question number 16 है which of the following component of a hydraulic system is used to store sufficient amount of hydraulic wire hydraulic wire को hydraulic wire को store करने के लिए किसका use किया जाता है तो oil reserve wire का use किया जाता है option B हो जाएगा question number 17 है in which of the following system power transmission takes place through compressed air का रहा है कौन सा system में power transmission जो है होता है compressed air के थूर किया जाता है तो pneumatic system में ऐसा किया जाता है pneumatic system compressed air के थूर जो है power transmission किया जाता है option A हो जाएगा 18 है which of the following is example of programmable controller programmable automation programmable automation का example में paper mill हो जाएगा option B हो जाएगा paper mill question number 19 है PLC is using PLC का use machine tool के लिए जाता है automated assembly equipment दोनों के लिए के जाता है बोत यहन भी option C हो जाएगा question number 20 है which of the following system requires feedback किसमें feedback चाहिए closed loop system में feedback चाहिए open loop में feedback नहीं होता है option B हो जाएगा group B का question number 2 है what is fixed automation write it some example fixed automation क्या होता है और इसका कुछ example बताना है और मैं पुछा है what do you mean by sensor and actuator से आप क्या समझते हैं यह पुछा है question number 3 है explain sequence and logic control इसी के और में पुछा है what is PLC hardware environment PLC hardware environment क्या होता है यह बताना है question number 4 में पुछा है what is ratio control in industrial automation industrial automation में ratio control क्या होता है और में पुछा explain open loop hydraulic system with the help of an example open loop hydraulic system को explain करना है example की मदद से question number 5 में पुछा है write the salient feature of CNC machine CNC machine का जो है विसेस्ता को बताना है इसी के और में पुछा है what is the main objective of PID controller proportional integral derivative controller जो होता है उसका main उद्देश क्या है question number 6 है write the application of industrial control system industrial control system का application को लिखना है इसी के और में पुछा है what do you mean by multiplexing in data acquisition system data acquisition system में multiplexing से आप क्या समझते है यह बताना है group C का question number 7 है what is the need of programmable logic controller in automation automation में programmable logic controller PLC का क्या need है क्या आप सकता है यह बताना है और में पुछा explain working principle of pneumatic control system pneumatic control system का working principle को बताना है question number 8 है what is industrial automation write its advantages and application industrial automation का क्या advantage है और क्या उसका application है यह बताना है और मैं पुछा है explain different layer of automation parameter automation parameter का different layer है यह बताना है जिसे field level, operation level, supervisory level, plant level, enterprise level इसको बताना है और मैं पुछा है explain basic architecture of programmable logic controller PLC का जो है basic architecture को ड्रॉकर करके explain करना है question number 10 में पुछा है what is fit forward control right its advantages and disadvantages fit forward control का क्या advantage है और क्या disadvantage है और मैं पुछा explain the working principle of PID controller with suitable diagram PID controller का working principle को बताना है diagram की मदद से question number 11 में पुछा है explain operation of data acquisition system with the help of block diagram DAS data acquisition system का operation को बताना है block diagram की मदद से और इसके और मैं पुछा explain working principle of DC signal conditioning system with the help of block diagram DC signal conditioning system का जो है working principle बताना है block diagram की मदद से तो यह देख सकते है different सरा question industrial automation का जो 12 फरवरी 2024 को exam conduct करवाया गया है state board of technical education बिहार के द्वारा उसका यह question paper है different सरा question जो exam mission में पुछा गया है आप देख सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही मिलते है next वीडियो में thank you thank you everyone